नमस्कार, मैं राजमोहन तिवारी, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार में कोविड 19 जांच को लेकर पिछले दिनों विपक्ष नीतीश सरकार पर हमलावर था। विपक्ष के नेता तेजस्वी यादव ने तो उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी को चैलेंज तक दे दिया कि अगर सुशील कुमार मोदी यह साबित कर दे कि बिहार में 9000 से ज्यादा टेस्टिंग हो रही है तो वो राजनीति छोड़ देंगे। उस समय तक तो नहीं, लेकिन उसके कुछ दिनों बाद से यानी लगभग 10 जुलाई से बिहार में कोरोना की टेस्टिंग 9000 से ज्यादा हो रही है। लेकिन अब बिहार में कोविड 19 टेस्टिंग को लेकर एक अच्छी खबर सामने आई है। अब बिहार में कोविड 19 की टेस्टिंग रैपिड एंटीजन किट से की जाएगी। इस rapid antigen किट से टेस्टिंग का बड़ा फायदा यह है कि जहां पहले कोरोना जांच की रिपोर्ट आने में एक से दो दिन लग जाते थे, वहीं rapid antigen किट के माध्यम से मात्र आधे घंटे में कोरोना की रिपोर्ट आ जाएगी। बिहार में पटना पहला जिला बना है जहां rapid antigen किट के द्वारा जांच शुरू हो गई है। अन्य जिलों में भी जल्द ही इस किट के द्वारा कोविड 19 जांच की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। हालांकि इस संबंध में एक और जानकारी आपको दे दूं कि इस rapid antigen किट से सभी कोविड 19 मरीजों का जांच नहीं किया जाएगा, क्योंकि यह एक निश्चित संख्या में ही उपलब्ध है, इसलिए इस किट से जांच के लिए एक प्रायोरिटी दायरा बनाया गया है। पटना के डीएम कुमार रवि ने बताया है कि इस किट से सिर्फ एसिम्प्टोमेटिक मरीजों यानी जिनमें कोरोना का लक्षण नहीं दिखता है और हाई रिस्क कंटेक्ट में आई यानी कंटेनमेंट जोन के मरीजों की ही जांच की जाएगी। भारत के अन्य राज्यों में rapid antigen किट से जांच काफी पहले हो रही है। 15 जून से भारत के कई हिस्सों में इसके माध्यम से जांच हो रही है, लेकिन बिहार में इस किट को आने में लगभग एक महीना लग गया। अब यह भी जान लेते हैं कि इस rapid antigen किट से जांच कैसे होती है, लेकिन उससे पहले आप रैपिड एंटीजन का मतलब समझ लीजिए। रैपिड का मतलब आपको मालूम होगा, जब कुछ तेजी से होता है तो उसके लिए हम रैपिड शब्द का इस्तेमाल करते हैं। वहीं जब शरीर में कोई भी बाहरी चीज आती है जैसे वायरस, बैक्टीरिया या कोई इन्फेक्शन, तो उस बाहरी चीज को एंटीजन कहते हैं। यानी rapid antigen test का मतलब है तेजी से उस बाहरी इन्फेक्शन की जांच। अब आते हैं इसके जांच करने की प्रक्रिया पर। जिस व्यक्ति की जांच करनी होती है उसके नाक और गले से स्वाब यानी गले से लार और अगर नाक से लिया जा रहा है तो नाक के भीतर पाए जाने वाला तरल एक पतली सी नली से थोड़ा सा सैंपल के तौर पर लेते हैं। इस तरल को टेस्ट किट पर डाला जाता है। यह टेस्ट किट थोड़ी देर में बता देती है कि जिस व्यक्ति का सैंपल है उसमें कोरोना वायरस है या नहीं। इस एंटीजन टेस्ट में लगभग 30 मिनट लगते हैं। अगर एंटीजन टेस्ट में टेस्ट रिजल्ट पॉजिटिव आया तो उसे पक्का रिजल्ट मान लिया जाएगा और व्यक्ति का कोरोना ट्रीटमेंट शुरू कर दिया जाएगा। लेकिन एंटीजन टेस्ट निगेटिव आया तो पक्का होने के लिए एक बार rt-pcr टेस्ट किया जाएगा। अब तक बिहार में rt-pcr से ही कोरोना टेस्ट किया जा रहा था। rt-pcr टेस्ट को भारत में कोरोना की पक्की जांच यानी 100 प्रतिशत सही रिपोर्ट देने वाला माना जाता है। बिहार में कोरोना पॉजिटिव मरीजों के मिलने की रफ्तार काफी ज्यादा बढ़ गई है, इसलिए रैपिड एंटीजन किट से जांच मरीजों को जल्दी पहचानने में एक अच्छा विकल्प होगा। हालांकि जरूरी है कि रैपिड एंटीजन किट से जांच के लिए जो प्रायोरिटी दायरा बनाया गया है उसे और बढ़ाया जाए, तब यह और ज्यादा कारगर साबित हो सकता है। खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।